Hello everyone, this side Nisha Arora, your fitness instructor and certified nutritionist. आज की इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं सूखे आलू की मसाले वाली सब्जी। ज़्यादातर लोग अपनी डाइट में आलू को सिर्फ इसीलिए ऐड नहीं करते हैं क्योंकि वो ये सोचते हैं कि आलू खाने से उनका वज़न बढ़ जाएगा। लेकिन गाइज़, अगर आप पोर्शन कंट्रोल करके खाते हैं तो किसी भी सब्जी को खाने से आपका वेट नहीं बढ़ता है। इवन आलू को खाने से भी आपका वेट नहीं बढ़ेगा। आलू में काफ़ी अच्छी मात्रा में फाइबर और काफ़ी अच्छे विटामिन्स पाए जाते हैं। इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। तो अगर आप इसको पोर्शन कंट्रोल करके खाएंगे तो ये आपके वेट लॉस में भी हेल्प करेगा। यहाँ पर मैंने आधा किलो आलू ले लिए हैं, जिसको मैंने अच्छे से उसका छिलका उतार दिया और पानी में भिगो कर रख दिया है। पाँच से दस मिनट के लिए मैं मसल मसल के इसको साफ़ कर लूँगी और फिर हम इसको कपड़े से सुखा लेंगे। यहाँ एक पैन में मैंने दो स्पून, सिर्फ दो स्पून मैंने सरसों का तेल लिया है। जब आप आलू को बहुत ज़्यादा डीप फ्राई करते हैं तो वो आपका वेट बढ़ाते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने दो स्पून ही लिया है। साथ में मैंने ले लिया है एक चम्मच जीरा, एक चम्मच अजवाइन और एक चम्मच कसूरी मेथी। जब हम आलू में जीरा और अजवाइन डालेंगे, इससे ये हमें एसिडिटी की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने देंगे और ये आलू हमें अच्छे से डाइजेस्ट हो जाएंगे। ये देखिए गाइस, मैंने एक सूखे कपड़े से आलू को अच्छे से पोंछ लिया है, इसका सारा पानी अच्छे से निकल गया है। ये देखिए, ये अच्छे से सूख चुके हैं। अब हम इसको इक्वल पीसीज में कट कर लेंगे। दोस्तों, आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपके आलू के जो पीसेज हैं वो इक्वल हों, क्योंकि इसको पकाते टाइम फिर ये टूटेंगे नहीं, अदरवाइज़ आलू जो है वो टूट जाते हैं और वो ना तो सब्जी देखने में अच्छी लगती है और वो हलवा टाइप हो जाती है, किसी को खाने में भी अच्छी नहीं लगती है। इसीलिए पीसेस को इक्वल ही कट करें। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, हम इसमें सबसे पहले डालेंगे जो हमने अजवाइन और जीरा लिया था, एक एक चम्मच, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अजवाइन आलू को पचाने में आपकी हेल्प करेगा। मैंने पहले भी अपने वीडियोस में बताया आपको कि अजवाइन वेट लॉस में भी काफ़ी अच्छी हेल्प करता है, तो इस सब्जी को बनाते टाइम अजवाइन ज़रूर डालें। जैसे ही आपका जीरा और अजवाइन हल्का सा पक जाए, उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे आलू। ध्यान रखिएगा गाइस कि आपके जो आलू हैं वो गीले नहीं हों, अच्छे से सूखे हुए होने चाहिए, तभी ये खाने में पूरे क्रिस्पी बनेंगे। आपके बच्चों को आप दे सकते हैं इसको खाने के लिए, क्योंकि ये आपके बच्चों के लिए टिफ़िन की बेस्ट रेसिपी रहेगी। हर एक बच्चे को आलू खाना पसंद है, इवन बच्चों ही नहीं बड़ों को भी आलू खाना बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर आप इस तरह से आलू बनाते हैं तो ये आपका वेट नहीं बढ़ाएंगे अगर आप इसको लिमिटेड क्वांटिटी में या कभी कभार खाएंगे। हाँ, अगर आप रोज़ खाएंगे तो फिर आपका वेट बढ़ सकता है, तो इसको आपको रोज़ रोज़ नहीं खाना, इस बात का ध्यान रखना है। इस तरह से आप आलू को थोड़ी देर के लिए गैस की जो फ्लेम है वो हाई रखें और पकने दें। जब ये हाई फ्लेम पे पकेंगे तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे और सुनहरी दिखाई देंगे गाइज आपको। चलिए, थोड़ी देर तक हमने इसको पका लिया है। अब डालते हैं इसमें कुछ मसाले।
मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ आधा चम्मच हल्दी और उसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। हमें बहुत ज़्यादा नमक आलू के अंदर ऐड नहीं करना, वेट लॉस के दौरान कम नमक का ही इस्तेमाल करना चाहिए। तो हल्दी और नमक डालकर हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हाई रखते हुए इसको हम पकाते रहेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए गैस की फ्लेम को हाई रखते हुए ही ढककर पकाएंगे गाइस। और हम देखेंगे कि कुछ टाइम के बाद हमारे जो आलू हैं वो सुनहरे हो जाएंगे, दोनों तरफ से वो काफ़ी क्रिस्पी हो जाएंगे। अभी भी आपको दिखाई दे रहे हैं कि आलू काफ़ी क्रिस्पी हो गए हैं, लेकिन जब हम इसको थोड़ी देर ढक के पकाएंगे और गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे तो ये थोड़ा और ज़्यादा गोल्डन शेड में आ जाएंगे, जो कि ये देखने में भी बहुत अच्छे लगेंगे और आपको खाने में बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी लगेंगे और ये आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं स्पेशली। मैं अभी यहाँ पर आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि आलू अपने किनारों से काफ़ी क्रिस्पी हो गए हैं और अपनी साइड से काफ़ी क्रिस्पी हो गए हैं। एक आलू का पीस मैं आपको उठाकर दिखाती हूँ, ये देखिए गाइस, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गया है ये एक तरफ से और ये खाने में भी बिल्कुल आपको बहुत अच्छा लगने वाला है। यकीन मानिए इसको खाकर बिल्कुल भी आपका वेट नहीं बढ़ेगा। आप थोड़े से आलू खा सकते हैं, साथ में दाल या दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च और लाल मिर्च डालकर हम इसको थोड़ी देर के लिए फिर से पकाएंगे। सो गाइज़, लगभग हमारे जो आलू हैं वो पक्के रेडी हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कसूरी मेथी और इसको फिर से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी सब्जी बिल्कुल रेडी है। आप इसको पूड़ी के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, ये आपकी चॉइस रहेगी। मेरे घर में ये रोटी के साथ खाए जाते हैं। मैं इसके साथ कर्ड लेना भी बहुत पसंद करती हूँ। और ये मैंने जितने भी आलू बनाए हैं ये हम तीन लोगों में खाने वाले हैं। तो आप यहाँ से पोर्शन चेक कर सकते हैं कि मैंने ये तीन लोगों के लिए एक बड़ा बॉल बनाया है, तो आपको एक पर्सन के लिए कितने आलू बनाने हैं, तो उस हिसाब से आप पोर्शन कंट्रोल करके खाएंगे तो आप हर एक चीज़ को खाकर बहुत आसानी से अपना वेट लॉस कर सकते हैं। ये देखिए गाइस, सब्जी देखने में बहुत अच्छी लग रही है, खाने में भी उतनी टेस्टी लगेगी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको ये खाने में अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने रिव्यूज़ मेरे साथ शेयर कीजिएगा कि मेरी रेसिपीज़ आपको खाने में कैसी लगती हैं और उनको खाकर आप कैसे वेट लॉस कर रहे हैं। मैं अपने आप को बहुत लकी समझूंगी अगर आप मेरी हेल्प से अपना वेट लॉस कर रहे हैं। So all the best guys, please try कीजिएगा।